कोरोना संकट और लॉकडाउन को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की अध्यक्षता में अहम बैठक आयोजित हुई। बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, रेल मंत्री पीयूष गोयल, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, सीडीएस जनरल बिपिन रावत समेत कई अफसर मौजूद रहे। बताया जा रहा है कि बैठक में लॉकडाउन के दूसरे चरण की समीक्षा की गई। वहीं इस बैठक में तीन मई के बाद सरकार की रणनीति और चार मई से क्या-क्या छूट दी जा सकती है, इन सब बिंदुओं पर चर्चा की गई। माना जा रहा है कि अगले एक दो दिन में गृह मंत्रालय नई गाइडलाइन जारी कर सकता है, जिसमें किस जोन में क्या छूट मिलेगी इसका पूरा ब्यौरा होगा। बता दें कि लॉकडाउन का दूसरा चरण तीन मई को समाप्त होने जा रहा है और देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या पैंतीस हजार को पार कर गई है। ऐसे में सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती संक्रमण की बढ़ती रफ्तार को रोकना है।